हम सभी परमात्मा स्मृति में बैठते हैं। एक सेकंड में जैसे सर्प अपनी छाल को स्वेच्छा से अलग करता है, मैं आत्मा इस शरीर रूपी कवर को स्वेच्छा से स्वयं की जागृत चेतना से अलग करती हूँ। मैं अपनी कॉन्शियसनेस से थोड़ा गहराई में जाकर सबकॉन्शियस लेवल पर आत्मिक चेतना को जागृत करती हूँ। स्वयं के भीतर मुझे मुझ आत्मा के तीन कमरे दिखाई दे रहे हैं। मैं पहले कमरे में प्रवेश करती हूँ।
जहाँ बहुत बड़ा आईना है। और इस आईने में मुझे सत्यता, संपूर्ण सत्यता आर पार दिखाई दे रही है। मैं अपनी सत्यता को देखकर शर्मिंदा नहीं हूँ। मेरी सत्यता मेरा कर्म नहीं है। मेरी सत्यता मैं हूँ। कर्मों के पीछे छुपी हुई ऊर्जा। और इस आईने में मुझे वो ऊर्जा दिखाई देती है। मैं पवित्र ऊर्जा। इस कमरे से निकलते हुए मेरे कई लेयर्स निकल चुके हैं। अब मैं सबकॉन्शियस से और डीप अनकॉन्शियस लेवल पर स्वयं को देखती हूँ। सभी स्मृतियों से बाहर एकाग्रचित्त। अति सूक्ष्म मातृ ऊर्जा। यहाँ से निकल तीसरे कमरे में सर्वत्र प्रकाश, अति गहन स्थिरता।
And I just be here. और हल्के से मैं अपनी सबकॉन्शियस माइंड से कॉन्शियस माइंड में सरफेस पर आ रही हूँ। हमने पिछले शनिवार को 263 पेज पर रोका था। ईश्वरीय सेवा के विभिन्न कार्यक्रम। अब स्थान स्थान पर भाषणों द्वारा दीपावली, महाशिवरात्रि, रक्षाबंधन, जन्माष्टमी, होली आदि आदि विशेष विशेष उत्सवों पर विशेष आयोजनों द्वारा तथा ईश्वरीय सेवा स्थानों पर नित्य प्रति प्रातः, सायंकाल तथा दिन भर ज्ञान की क्लासेस द्वारा और भी कई तरह से ईश्वरीय संदेश लोगों तक पहुंचाने का यत्न किया जाता था। जो भी पुस्तक, पुस्तिका, फोल्डर आदि छपाए जाते थे, उनकी एक एक प्रति पत्र सहित सभी प्रदेशों, देशों और विदेशों के राजा महाराजाओं को, भारत के विभिन्न नेताओं को, देश विदेश की विख्यात लाइब्रेरी को, विश्वविद्यालयों को, धार्मिक सभाओं को आदि आदि जगह पर भेजी जाती थी।
उदाहरण के तौर पर जुलाई सन 1953 में अन्य महाराजाओं के अतिरिक्त नेपाल के महाराजा को भी साहित्य भेजा गया तथा दिसंबर 1953 में भारत के तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को भी आबू में राजसूर्य अश्वमेघ अविनाशी ज्ञान यज्ञ में पधारने के लिए ईश्वरीय निमंत्रण भी दिया गया। उन्होंने उसके लिए धन्यवाद तो लिख भेजा, परंतु वे आए नहीं। जुलाई 1953 में नेपाल सेना के मेजर जनरल सुराजंग बहादुर राणा तथा सेनाध्यक्ष कमांडिंग जनरल हिरण्य शमशेर जी के पत्र भी आए थे, जिनमें उन्होंने बाबा के प्रति बहुत ही स्नेह एवं सम्मान व्यक्त किया था। 24 जुलाई 1953 को ब्रह्मा कुमार विश्व किशोर जी के नाम नेपाल से पत्र आया था, जिसमें लिखा था कि महाराज भीरन शमशेर जंग महा बहादुर राणा जी की ताजपोशी के अवसर पर दादा ला, ले, लेखराज महाराजा के एक मान्य अतिथि थे और इसीलिए वे राज्य कुल एवं राजा के निकटतम दायरे में सम्मिलित थे। महाराजा के पौते मेजर जनरल सुबर्णा शमशेर जंग राणा के विवाह के अवसर पर दादा लेखराज का खींचा हुआ एक फोटो जिसमें वे राज गद्दी पर बैठे हैं और राज्य कुल की सुरक्षा सैनिक उनके नीचे हैं। गीता जयंती के अवसर पर गीता के भगवान के बारे में स्पष्टीकरण। दिसंबर 1953 में गीता जयंती के अवसर पर एक पुस्तिका हिंदी और अंग्रेजी में छपवाकर आचार्यों, विद्वानों तथा जनसाधारण को बांटी गई। उन्हीं दिनों ईसाई लोग भी बम्बई तथा अन्य नगरों में मैरी का वार्षिक उत्सव मना रहे थे। 4 और 7 दिसंबर 1953 को बम्बई से प्रकाशित होने वाले पत्र टाइम्स ऑफ इंडिया में ईसाई और मैरी के जो चित्र प्रकाशित हुए थे, उसमें ईसा को मोर मुकुटधारी दिखाया गया था। अतः अब ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय की ओर से जो पुस्तिका छपवाई गई, उसमें बताया गया था कैसे आज भारत के लोग परमपिता परमात्मा के दिव्य नाम, दिव्य धाम और दिव्य कर्तव्यों के यथार्थ ज्ञान से अपरिचित हैं और अपने आदि सनातन देवी देवा, देवता धर्म को भी नहीं जानते हैं, बल्कि स्वयं को हिंदू मानते हैं, जबकि वास्तव में हमारे धर्म का नाम हिंदू नहीं है। उस पुस्तिका में अनेक युक्तियों से यह भी बताया गया था कि यद्यपि आज प्राय लोह प्रायः लोग मानते हैं कि गीता का भगवान, गीता का ज्ञान भी श्री कृष्ण ने दिया था, तथापि ये सत्यता से विभिन्न है। यदि सचमुच भगवान मोर मुकुटधारी सजे सजाए श्री कृष्ण के दिव्य रूप में प्रकट होते तो श्रीमद् भगवत गीता, श्रीमद् भागवत, महाभारत आदि ग्रंथों में ये क्यों लिखा होता कि मुझे साधारण तन में देखकर मूढ़मती लोग मनुष्य तन में आए हुए मुझ परमात्मा को तुच्छ समझते हैं, और कि कंस, शिशुपाल आदि ने उन्हें गालियां दी, और अर्जुन क्यों कहता था कि मुझे आप अपने दिव्य एवं मोहित रूप का साक्षात्कार कराओ, जबकि मनमोहन रूप में श्री कृष्ण सामने तो थे ही। इस प्रकार इस पुस्तिका में यह अच्छी तरह से स्पष्ट किया गया है कि श्री राधा और श्री कृष्ण तो वास्तव में द्वापर युग में नहीं बल्कि सतयुग के आरंभ में हुए, जिनका स्वयंवर के पश्चात क्रमशः श्री लक्ष्मी और श्री नारायण हुआ, और कि वो वास्तव में गीता ज्ञान परमपिता परमात्मा शिव ने कलयुग और सतयुग के संगम समय प्रजापिता ब्रह्मा के साधारण मानवी तन में अवतरित होकर दिया, और उस ज्ञान द्वारा जब संगम युग सतयुग की पुनः स्थापना हो चुकी तथा कलयुगी अधर्मों वाली सृष्टि का महाविनाश भी हो चुका, तब उस पावन दैवी सृष्टि में श्री लक्ष् श्री कृष्ण और श्री राधा आए। इस प्रकार उसमें बताया गया है कि वास्तव में भारतवासियों के धर्म का नाम आदि सनातन देवी देवता धर्म है, क्योंकि इनके पूर्वज श्री कृष्ण अथवा देवता थे, न कि हिंदू, और कि इस धर्म की स्थापना कलयुग और सतयुग के संगम पर स्वयं परमपिता परमात्मा शिव ने आदि देव ब्रह्मा के द्वारा 5000 वर्ष पूर्व कराई थी। इस पुस्तिका में यह भी बताया गया है कि दिनांक 4 और 7 दिसंबर को बंबई में टाइम्स ऑफ इंडिया में मेरी वार्षिकोत्सव मनाने के सिलसिले में ईसा को भी मोर मुकुटधारी चित्रित किया गया था। ना, मदर मेरी का वहाँ पे बहुत बड़ा, बांद्रा में बहुत बड़ा चर्च है, तो उसके वहाँ पे हमेशा ईयरली एक फेस्टिवल होता है, तो इसका उसका उल्लेख किया है। इस ईसाइयों ने आदि सनातन देवी देवता धर्म के श्री कृष्ण देवता की नकल मात्र की है। वे इस मोर मुकुट का महत्व कुछ भी नहीं जानते हैं। भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के नाम पत्र फर्स्ट ऑफ सितंबर 1954 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को एक अन्य पत्र भेजा गया और इस पत्र में लिखा गया कि प्रिय प्रभु की संतान, हम भारत माताएं तथा कन्याएं भारत के कल्याण अर्थ अपना कर्तव्य समझकर आपको सविनय सूचित करती हैं कि भारतवासियों को स्वधर्म की शिक्षा न मिलने के कारण भारत अनाथ और अति दीन हो गया है। केवल इतना ही नहीं, अपति अपने सर्वोत्तम देवी धर्म को न जानने के कारण वे अनेक मध्यम तथा कनिष्ठ धर्मों में परिवर्तित हो गए हैं और होते ही जा रहे हैं। भारत के प्रधान पद पर आरूढ़ आप यदि नियुक्त किए गए राज्यपाल अथवा मंत्रीगण आदि आदि सनातन देही अभिमानी, सोल कॉन्शियस, सर्वगुण संपन्न, सोलह कला संपूर्ण, संपूर्ण निर्विकारी, मर्यादा पुरुषोत्तम, अहिंसा प्रधान दैवी धर्म को जान जाएंगे तो आपकी सहायता से भारत भूमि पर पांच हजार वर्ष पहले की तरह जन्म जन्मांतर के लिए दो मुकुटधारी राजाओं की भूमि बन जाएगी और सृष्टि में इसकी जय जयकार हो जाएगी। विनाश ज्वाला ठीक कल्प पहले के समान अब कलयुग और सतयुग के आरंभ के संगम पर भगवत गीता के प्रोग्राम के अनुसार प्रज्वलित हो रही है। अतः अलौकिक शुभ कार्य में तत्पर हो जाना ही आप जैसे बुद्धिमान तथा धर्म विश्वासी प्रधान का कर्तव्य है। यह पत्र बाद में हिंदी में और अंग्रेजी में छपवा कर जनसाधारण को बांटा भी गया, परंतु जनता तथा उन द्वारा चुने नेता अब धर्म की बातों की और इतना ध्यान नहीं देते थे। वे तो माया की गहरी नींद में सोए पड़े थे। फिर देश की शासन सत्ता किसी एक के हाथ में तो थी नहीं कि वह कोई निर्णय करके कुछ कर डालता। आज तो भारत अपने उच्च धर्म की निधि को बिल्कुल भूल चुका है, खो चुका है। जापान में विश्व धर्म सम्मेलन में सम्मिलित होने के लिए निमंत्रण।
सन 1954 में जापान में शिमिजू नगर में एक धर्म, विश्व धर्म सम्मेलन में सम्मिलित होने के लिए यज्ञ माता के पास आबू में निमंत्रण पहुंचा। यज्ञ माता ने ब्रह्मा कुमार आनंद किशोर जी तथा ब्रह्मा कुमारी प्रकाश मणि जी, ब्रह्मा कुमारी रत्न मोहिनी जी को ईश्वरीय संदेश देने के लिए जापान भेजा। यह भारत माता का सौभाग्य था कि उसकी ये ब्रह्मचर्य व्रत धारिणी, कमल पुष्प निवासिनी, मनोविकार निवारिणी, ज्ञान गुणदायिनी कन्याएं भारत की ओर से सम्मिलित हुई थी। उन्होंने सम्मिलित में, सम्मेलन में खुले शब्दों में परमपिता परमात्मा के अवतरण के बारे में जानकारी दी, क्योंकि सम्मेलन का एक विषय परमात्मा का अवतरण था। सम्मेलन की कार्य रुचि में विश्व शांति का विषय भी शामिल था। ब्रह्मा कुमारी रतन मोहिनी जी, जो कि वर्तमान में माउंट आबू में हैं, वो लिखती हैं, व्यक्तिगत शांति और विश्व शांति इस विषय पर भाषण कैसे देना है। तो अभी हमें बाबा भाषण देना सिखाते हैं। तो ये सब बातें जो पुस्तक में लिखी गई है वो ही अगर हम चिंतन करते हैं तो लोगों को ज्ञान सुनाने में हमें बहुत इजी पड़ता है और हमारी रुचि भी बढ़ती है कि हमें ऐसा सुनाना है, हमें ये पॉइंट सुनानी है। हमने निसंकोच सभी को बताया है कि विश्व शांति की स्थापना के लिए पहले तो व्यक्ति के मन में शांति खुद होना बहुत जरूरी है, क्योंकि व्यक्ति ही समाज की एक इकाई है। व्यक्ति के मन में शांति तभी हो सकती है जब उसके कर्म अच्छे हो, क्योंकि सुख दुख का आधार मनुष्यों के कर्मों पर है। पुनश्च कर्मों का आधार मनुष्यों के मन पर है कि क्योंकि कर्म करने से पहले मनुष्य के मन में संकल्प उठता है अथवा इच्छा उत्पन्न होती है, तब ही कर्मेंद्रियां कर्म के तत्पर होती हैं। अतः मनुष्यों के मन अथवा विचारों का सात्विक होना या कंट्रोल में होना बहुत जरूरी है। मन को कोई न कोई विकार, काम, क्रोध ही अपवित्र अथवा अशांत करता है। मन को कंट्रोल करने वाली अभी बुद्धि है, परंतु आज मनुष्य की बुद्धि में बल नहीं रहा है। इसीलिए मनुष्य आज चाहता कुछ है, सोचता कुछ है और होता कुछ है।
परंतु मन में उससे कुछ और ही करा देता है। अतः बुद्धि में बल भरने के लिए एक तो ईश्वरीय ज्ञान की आवश्यकता है, क्योंकि ज्ञान ही बुद्धि की खुराक है, और दूसरा इसके लिए परमपिता परमात्मा से बुद्धि का योग लगना भी बहुत जरूरी है, क्योंकि परमात्मा ही तो सर्वशक्तिवान, ज्ञान के सागर और पतित पावन है। परंतु मनुष्य परमात्मा से बुद्धि का योग तब तक नहीं लगा सकता है जब तक कि उसे परमात्मा का परिचय अर्थात ज्ञान न हो। और इसीलिए मनुष्य को चाहिए कि वह ईश्वरीय ज्ञान प्राप्त करने के बाद स्मृति के द्वारा बुद्धि का संबंध, उसकी लिंक का कनेक्शन जो है वो परमात्मा से जोड़े। भारत का यही प्राचीन राजयोग है, जिससे कि पहले भारत कभी विश्व का एक आश्चर्य था, हुआ करता था। Bharat wonder of the world था। वह योग स्वयं परमपिता परमात्मा ने ही तो सिखाया था, क्योंकि वही अपना सत्य परिचय दे सकता है। आज पुनः वे भारत का प्राचीन योग प्रायलुप्त हो गया है। प्रायलुप्त ज्ञान और राजयोग सिखलाकर व्यक्ति को भी पवित्र बनाकर शांति दे रहा है तथा गुप्त वेश में प्रजापिता ब्रह्मा के तन द्वारा सतयुगी दैवी सुख शांति संपन्न स्वराज्य की पुनः स्थापना भी करा रहा है। आप लोग जागिए और उसे ज्ञान नेत्रों द्वारा पहचानिए। वर्तमान समय के लक्षण देखकर सोचिए, क्या अब धर्मग्लानि का समय नहीं है? और अब उस पतित पावन एवं विश्व शांति के स्थापक परमपिता परमात्मा को नहीं आना चाहिए? विश्व शांति के लिए नेताओं को चिंता करने की जरूरत नहीं है। हमने सभा में स्पष्ट रूप में बताया था कि परमपिता परमात्मा कहते हैं कि विश्व शांति की स्थापना के लिए आप चिंता न कीजिए, यह कार्य मेरा है, आप इसे मुझे, इसमें सिर्फ मुझे सहयोग दीजिए। आपसे मुझे इतना सहयोग चाहिए कि आप स्वयं पवित्र बन जाइए और मेरी स्मृति में रहिए, क्योंकि अब मुझे पूर्णतया पवित्र सतयुगी दैवी सृष्टि की स्थापना करनी है। विश्व में संपूर्ण शांति केवल सतयुग में ही होती है और उस विश्व की अथवा युग की स्थापना में सृष्टि का रचयिता, क्रिएटर स्वयं ही कराता हूँ और यह कार्य किसी मनुष्य का नहीं है। अतः आप सभी धार्मिक नेता स्वयं पवित्र एवं योग युक्त बनो तथा दूसरों को भी अपवित्र बनने का तथा ईश्वर को याद करने का एकमात्र संदेश दो, क्योंकि वर्तमान काल विश्व के इतिहास का अब ये अंतिम चरण है। हमने उन्हें बताया कि एटम और हाइड्रोजन बॉम्ब विश्व के विनाश के लिए बने हुए हैं और ही तृतीय विश्व युद्ध आपके रोकने से भी नहीं रुक सकेगा, क्योंकि उसके द्वारा तो महाविनाश होना ही है और लगभग सभी आत्माओं को परमपिता परमात्मा अब सब की शांति की इच्छा पूरी करने के लिए उन्हें वापस अपने धाम ले जाएंगे और आसुरी मतों के विनाश के परिणाम स्वरूप इस मनुष्य लोक में भी पूर्ण शांति हो जाएगी। यहाँ पर केवल एक दैवी धर्म, एक चक्रवर्ती दैवी मर्यादा वाला राज्य और एक ही भाषा होगी। फिर 2500 वर्ष तक न तो कोई युद्ध होगा और न ही विश्व में अशांति होगी। अभी फिर बाद में उलना नहीं देना। हमारी इन अधिकार पूर्ण बातों को सुनकर लोग आश्चर्यवत हो जाते थे। उनके मन को हमारी बात ठीक भी लगती थी, परंतु उन्हें आचरण में लाने का यत्न तो कोई विरला ही सौभाग्यशाली करता था। हमने अपने कर्तव्य का पालन करते हुए प्रभु का परिचय दे दिया, ताकि कल को कोई हमें उलना नहीं दे सके कि प्रभु आप साधारण मानव, मानव वेश में आए और जिन्होंने आपको पहचान कर अपना ऊंच जीवन बनाया तथा आपसे अपार खजाना पाया, उन्होंने हमें सूचना भी नहीं दी और आपका हमें परिचय भी नहीं दिया। जापान में शिव की प्रतिभा का प्रयोग। ब्रह्मा कुमारी प्रकाशमणि जी कहती हैं कि जापान में हम एक एनाना कियो नाम की जिस धार्मिक संस्था के निमंत्रण पर विश्व सम्मेलन में सम्मिलित हुई थी, उसके प्रचारक तथा अनुयायी जिस समय की साधना करते थे उसकी ओर हमारा विशेष ध्यान गया, क्योंकि उसमें वे एक ऐसी प्रतिभा का प्रयोग करते थे जिस प्रतिमा का प्रयोग भारतीय लोग भी करते थे। उन लोगों की साधना की विधि यह थी कि वे अपने तरीके से एक आसन पर बैठ जाते थे और अपने सामने कुछ दूर एक स्टैंड रखते थे और उसके ऊपर केंद्र में एक अंडाकार का पत्थर रखते थे। उसे वे होली मानते थे और उसी पर अपने नेत्र टिकाकर अर्थात दृष्टि स्थिर करके मन को एकाग्र करने का अभ्यास करते थे। वो मानते थे कि इस प्रकार के अभ्यास आत्मा का परमात्मा से संबंध जुट जाता है। अपनी भाषा में वे जो शब्द प्रयोग करते थे उसका भाव यह होता है कि यह अभ्यास आत्मा और परमात्मा के बीच मानो एक पुल है, ब्रिज बांधने से भाव से किया जाता है। उनकी संस्था का नाम एनानाई क्यो भी शायद इसी अर्थ का बोधक था। एक दिन हमने उस मत के अनुयायियों से पूछा कि आप अपनी साधना पद्धति में इस अंडाकार पत्थर का प्रयोग क्यों करते हैं? आप किसी अन्य प्रकार का पत्थर क्यों नहीं लेते हैं? उस पत्थर को आप किसका प्रतीक मानते हैं? तो वो बोले, इसे हम पवित्र होली मानते हैं। साधना की यह रीति हमारे यहाँ परंपरा से चली आई है। इस साधना में हमें शांति मिलती है। यह किसका प्रतीक है यह हम नहीं जानते हैं। इसके विषय में शायद हमारे मान्यवर प्रधान अथवा संस्थापक ही बता सकेंगे। हमने सोचा कि यह भी एक विचित्र बात है कि जिस प्रतीक का ये लोग अपनी साधना में प्रयोग करते हैं उसके बारे में उनको पता भी नहीं है कि ये किसकी प्रतिमा है। वह लोग अभ्यास समाप्त करने के बाद उस पत्थर को स्टैंड से उतारकर एक साफ अथवा अच्छे वस्त्र में आदर पूर्वक लपेट कर रख देते हैं और अभ्यास के समय उसे फिर निकालकर प्रयोग में लाते हैं, परंतु इसका महात्म्य क्या है इसके बारे में कुछ भी नहीं जानते थे। ब्रह्मा कुमारी रतन मोहिनी जी कहती हैं कि हमने एक दिन इसी विषय को लेकर उस संस्था के प्रधान से भी चर्चा की। उन्होंने भी बस यही जवाब दिया कि हम इसे पवित्र मानते हैं, इससे अधिक वे वे भी कुछ नहीं बता पाए। संस्था के प्रधान महोदय ने भी यही उत्तर दिया। आखिर उन्होंने हमसे कहा कि आप यह प्रश्न करती हैं तो अवश्य ही इस प्रश्न के पीछे आपका कोई भाव होना चाहिए, शायद आप इसके बारे में जानती हैं। तो हमने कहा, हाँ अवश्य, यह तो आपके, हमारे और सारे विश्व भर की मनुष्य आत्माओं के परमपिता परमात्मा की प्रतिमा है। भारत भारत में तो नगर नगर में इसके मंदिर है। वहां लोग इसे शिवलिंग अर्थात शिव की प्रतिमा मानते हैं। शिव परमात्मा का गुणवाचक नाम है, क्योंकि परमात्मा कल्याणकारी है, अर्थात वो दुख हरता है, वो सुख करता है।
आप जानते नहीं हैं, परंतु मानते आप भी उसी को ही है। तभी तो आप उस परम पवित्र पिता की उस प्रतिमा को पवित्र मानकर उस पर मन को एकाग्र करके उससे शांति पाते हैं। यदि यह आपके मन का मीत नहीं है, आपके हृदय का सम्राट नहीं है, आपकी याद का इशारा नहीं है, आपकी लगन का लक्ष्य नहीं है, तो आप अपना मन उस पर एकाग्र क्यों करते हैं और लगन में उसमें क्यों मगन हो जाते हैं? यदि आपकी आंखें उससे नहीं ढूंढती हैं तो आप उसके ऊपर अपने नेत्र को टिकाते क्यों हैं? मन उसकी प्रतिमा पर क्यों एकाग्र करते हैं? यदि यह आपकी याद का इशारा नहीं है तो आपने इसी आकार का पत्थर क्यों चुना? यदि आप प्रभु के प्रतीक से पवित्रता नहीं चाहते हैं तो आप इसे पवित्र मानते क्यों हैं? इसे आदर पूर्वक वस्त्र में लपेटकर क्यों रखते हैं? भाइयों, यह तो उस परम प्रिय परमात्मा की प्रतिमा है जो कि निराकार है, अर्थात अशरीरी है। निराकार का प्रतीक होने के कारण ही तो आप इसे वस्त्र नहीं पहनाते हैं, वरना यदि यह किसी देवता की मूर्ति होती तब तो आप इसे नहला धुलाकर अवश्य वस्त्र पहनाते। हमारी इन बातों को सुनकर उनको खुशी भी बहुत हुई और उन्हें पहली बार यह जानने की, जानने को मिला कि भारत के लोग इसे परमपिता परमात्मा शिव की प्रतिमा मानते हैं। हमने सोचा कि देखो, स्वयं भारतवासियों ने ही अपने परमपिता का परिचय देना छोड़ दिया है और तभी तो अपनी साधना में शिव बाबा की प्रतिमा का प्रयोग करने वाले लोग भी आज ये नहीं जानते हैं कि ये किसकी प्रतिमा है। आज यूं ही लोग जगत गुरु की उपाधि लिए बैठे हुए हैं। उनसे कर्तव्य तो इतना भी नहीं हो पा रहा है कि जापान वालों को शिव बाबा का इतना तो परिचय दिला दे। ब्रह्मा कुमार आनंद किशोर जी कहते हैं, एनांक्यो संस्था के प्रधान तथा अन्य प्रमुख व्यक्तियों का हमारे बारे में इस बात पर विशेष ध्यान किया कि हम शाकाहारी हैं। अतः एक बार जब हम अपनी उन लोगों से ज्ञान चर्चा कर रहे थे और अन्य कई प्रतिनिधि भी वहां उपस्थित थे, तब उस संस्था के प्रमुख व्यक्तियों ने हमसे ये प्रश्न किया कि आप लोग शुद्ध शाकाहारी हैं? हमने कहा, जी हाँ, हम केवल सात्विक आहार करते हैं। हम मांस आदि तामसिक वस्तुओं को मनुष्य के लिए वर्जित मानते हैं।
वो बोले, वर्जित क्यों मानते हैं? आज पशु पक्षी इतनी संख्या में बढ़ते जा रहे हैं कि यदि मनुष्य उन्हें अपना भोजन नहीं बनाएगा तब तो इनकी संख्या इतनी बढ़ जाएगी कि जिसका हिसाब नहीं हो सकता। हमने कहा, आप सोचिए कि आबादी तो मनुष्यों की भी बढ़ रही है ना, तब क्या इसका अर्थ ये है कि मन्य, मनुष्य अन्य मनुष्य को खाने लग जाए? अपने आप, कभी आपने ये सुना है कि सभ्य मनुष्य किसी अन्य मनुष्य को खाता है? मनुष्य मनुष्य को नहीं खाता है क्योंकि वो सोचता है कि इसमें श्वास है, इसमें जीव है, इन्हें मारने से दुख होता है। जब किसी मनुष्य को कोई मारता है तो वह अपना दुख प्रकट करता है। यदि पशु पक्षी मनुष्य की भाषा में बोल सकते होते तो वो भी आपके आगे अपना दुखड़ा रोते ना। आपके आगे वो आपकी भाषा में आपसे फरियाद नहीं करते, इसीलिए आप उन्हें मारकर खाते हैं। वास्तव में तो वह हत्या है, ये अन्याय है, ये अत्याचार है, ये अपराध है, ये पाप है। किसी को भी दुख देना पाप है, किसी की भी हत्या करना कर्म सिद्धांत की दृष्टि से अपराध है, चाहे यह सरकार इसे अपराध न भी मानती हो। हमारे इन वचनों को सुनकर वे चुप हो गए। मनुष्य मनुष्य को क्यों नहीं खाता है? इस प्रश्न का उनसे कोई जवाब नहीं बन पाया और नहीं बन सकता था, क्योंकि सभी देशों में मनुष्य की हत्या करना तो अपराध ही माना जाता है। कुछ चुप रहने के बाद उनमें से एक व्यक्ति बोला, अच्छा ये बताइए कि मच्छी खाने में तो कोई हर्ज है नहीं ना, वह तो पानी का फल है, जैसे कि अन्य फल पृथ्वी का होता है अथवा खेत में पैदा होता है। हमने कहा, मच्छी की तड़पन, उसकी धड़कन, उसकी वेदना आदि तो आपको दिखने में आती है ना। मछली तो मनुष्यों की तरह ही सजीव है ना, ऐसा स्पष्ट मालूम होता है ना। मनुष्यों ने उसे खाने के लिए अनेक बहाने बना दिए हैं और उनमें से यह एक भी झूठा बहाना है कि वह पानी का फल है। मनुष्य के खाने के लिए तो संसार में अन्य बहुत पदार्थ है और वो एक से एक अच्छे पदार्थ हैं।
ब्रह्मा कुमारी रतन मोहिनी जी कहती हैं कि इस संस्था एनांक्यो में जापान में अपनी अन्य संबंधित संस्थाओं के नाम हमें पत्र भी दिए और हमने बहुत सी धार्मिक संस्थाओं के लोगों से वहां पर भेंट की तथा उन्हें ईश्वरीय संदेश दिया। दूर पूर्वी देशों में प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के प्रतिनिधि ने भी हमें सहयोग दिया तथा भारत के राजदूतों ने भी दिया। कुछ एक समाचार पत्रों में भी ईश्वरीय ज्ञान के चित्र भी प्रकाशित हुए और ईश्वरीय संदेश भी छपा। जापान में एक अन्य धार्मिक बौद्ध संस्था है जिसका नाम है तेरी तेनरिक्यो। उसने स्वेच्छा से कल्प वृक्ष के चित्र काफी संख्या में छपवा दिए। उनके इस सहयोग से काफी संख्या में हम लोगों को ये चित्र बांट सके। उनके अतिरिक्त हमने बहुत आकर्षक छोटी-छोटी पुस्तिकाएं भी विश्व शांति के विषय पर तथा द्वितीय विश्व धर्म सम्मेलन के बारे में छपवाई थी। वह भी हमने लोगों को जगह-जगह निशुल्क दी थी। उन देशों में लोगों को परमपिता परमात्मा का परिचय देने का अच्छा अवसर था। भारत से जो गुजराती और मारवाड़ी लोग उन देशों में जाकर व्यापार कर रहे थे, उन लोगों ने इन ज्ञान को बहुत दिलचस्पी से सुना। उन्होंने स्थान-स्थान पर सभाओं का आयोजन किया और हमारे भाषण रखाए। समाचार पत्रों में भी उन्होंने हमारे आगमन की सूचना प्रकाशित की। जब हम लोग वापस भारत लौट रहे थे तो वो हमें रोकना चाहते थे। वे कहते थे, हमारी अवस्था को परिपक्व बनाए बिना आप लोग वापस जाना चाहते हो, ये कैसे हो सकेगा? ब्रह्मा कुमार आनंद किशोर जी कहते हैं कि हम हांगकांग, सिंगापुर, मलाया, जकार्ता आदि भी गए और वहां की विशिष्ट व्यक्तियों को तथा भारत से आए लोगों को भी परमपिता परमात्मा के अवतरण की सूचना तथा ईश्वरीय ज्ञान का सार दिया। जब हम टोक्यो में थे तो वहां के रेडियो पर अंग्रेजी में रेडियो के संवाददाता से वार्तालाप भी प्रसारित हुआ था। विभिन्न रीति से जन जन को संदेश देते हम लगभग एक वर्ष भारत से बाहर रहे। वापस लौटने पर मद्रास तथा बॉम्बे में इंडियन एक्सप्रेस आदि समाचार पत्रों में भी हमारी विदेश यात्रा का समाचार छपा था। भारत से उन उन देशों में गए हुए जो गुजराती तथा अन्य लोग हमारे संपर्क में आए थे, वे भी हमसे पत्र व्यवहार करते रहे और हम उन्हें पत्रों द्वारा ईश्वरीय ज्ञान का सार लिखते रहे। उन्हीं के मार्फत ही बंबई में ईश्वरीय सेवा का कार्य फिर शुरू हुआ। जापान में शिमोजू नगर में जो विश्व धर्म सम्मेलन हुआ था, उस अवसर पर 22 ऑफ अक्टूबर 1954 में वहां के आयोजकों को भी एक तार भेजी गई थी। उसका कहना यह था कि गीता में वर्णित वचन के अनुसार अब परमपिता परमात्मा फिर से भारत में आदि सनातन देवी देवता धर्म की स्थापना कर रहे हैं और विज्ञानाभिमानी लोग निकट भविष्य में 5000 वर्ष पहले की तरह एटम और हाइड्रोजन बॉम्ब के द्वारा अनेकानेक तथाकथित धर्मों का महाविनाश करेंगे। इस तरह के स्पष्टीकरण के तौर पर एक पत्र भी उन्हें लिखा गया था। सतयुग और त्रेता में भारत में श्री लक्ष्मी, श्री नारायण तथा श्री सीता, श्री राम आदि दैवी संप्रदाय का राज्य था और सारे विश्व में एक ही देवी धर्म पृथ्वी पर था। अब वह धर्म प्रायलोप लुप्त हो चुका है। उसके स्थान पर लोग उन्हें हिंदू के धर्म का मानते हैं। अतः अब फिर से पूर्णतः पवित्रता वाला यह धर्म स्थापना करने के लिए परमपिता परमात्मा अवतरित हुए हैं। इस तार और पत्र को भी काफी संख्या में छपाकर बांटा गया था। विदेश यात्रा में समाचार पत्रों ने भी काफी सहयोग दिया था। उदाहरण के तौर पर टोक्यो से प्रकाशित होने वाले प्रसिद्ध समाचार पत्र भी फ्री प्रेस बुलेटिन ने 22 मार्च 1955 को हमारे बारे में जो समाचार प्रकाशित, प्रकाशित किया, उसमें स्पष्ट उल्लेख था कि ये चाह कहते हैं कि अब कलयुग जा रहा है और सतयुग आ रहा है। इस प्रकार सिंगापुर के सिंगापुर स्टैंडर्ड ने 1 नवंबर 1955 के संस्करण में भी हमारी विदेश यात्रा के लक्ष्य के बारे में छापा। भारत में वापस लौटने पर मद्रास से प्रकाशित होने वाले दैनिक पत्र इंडियन एक्सप्रेस तथा हिंदू ने भी समाचार प्रकाशित किया और दिल्ली में तथा बॉम्बे के समाचार पत्रों में भी हमारे समाचार को स्थान दिया गया। उदाहरण के तौर पर दिल्ली इंडियन एक्सप्रेस में रवा, रविवारीय संस्करण संडे स्टैंडर्ड ने 8 ऑफ नवंबर 1955 को ब्रह्मा कुमारी बहनों की पूर्वीय देश की यात्राओं से वापसी इस शीर्षक के अंतर्गत समाचार और फोटो छापे थे। संडे स्टैंडर्ड ने 8 नवंबर 1955 को जापान में विश्व धर्म सम्मेलन में दिए गए हमारे भाषण का सारांश हमारे फोटो सहित छापा। चित्रकूट में अखिल भारतीय भक्ति योग दार्शनिक सम्मेलन अक्टूबर 1955 में चित्रकूट में अखिल भारतीय वर्ष, भारतवर्षीय भक्ति योग दार्शनिक सम्मेलन हुआ था। उसमें सम्मिलित होने के लिए ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय को भी निमंत्रण प्राप्त हुआ था। ब्रह्मा कुमारी प्रकाशमणि जी, गंगा जी तथा हृदय रत्न मोहिनी जी तथा ब्रह्मा कुमार आनंद किशोर जी भी उसमें सम्मिलित हुए थे। ब्रह्मा कुमारी आत्म मोहिनी जी कहती है कि उस सम्मेलन में अनेकानेक विद्वान, पंडित, आचार्य, संन्यासी तथा कथित जगत गुरु आदि आए हुए थे। उत्तर प्रदेश के अनेकानेक नगरों से तथा आसपास के गांवों से श्रोता लोग भी काफी संख्या में इकट्ठे हुए थे। साधु संतों ने टेंटों में से एक नया नगर सा बसा हुआ लगता था। निरंतर कई दिन तक के प्रोग्राम हुआ करते थे। मंच पर कई बार विद्वानों में मत विरोध हुआ। जनता ने उनमें स्पष्ट रूप से वाक युद्ध देखा। एक विद्वान जो भाषण कर जाता, दूसरा विद्वान अपने भाषण में उसका खंडन कर देता। शास्त्रों के हवाले दे देकर सभी अपने अपने मत का खंडन करते थे। श्रोतागण के मन में एक उलझन पैदा हो गई थी कि आखिर इसमें सत्य मार्ग कौन सा है। उन्हें लगा कि शास्त्रों में भी अगर मत विरोध है, यदि शास्त्र ही एक दूसरे का खंडन न भी करते हो तो भी इनके विद्वान तो उसका करते हैं ना। लोग तो वहां लोग तो वहां यह आशा लेकर आते हैं कि चित्रकूट के वातावरण में जब शीतल स्वभाव से विद्वान लोग प्रभु चर्चा करेंगे तो मन को शांति प्राप्त हो जाएंगी। परंतु वहां उन्होंने देखा कि कुछ एक विद्वानों के मन में तो एक दूसरे के प्रति आग भड़क रही थी। कई पंडितों को अपनी अपनी पंडिताई का बहुत नशा और अभिमान था। कुछ एक विद्वान को बोलने के का समय कम दिया जाता था तो वे रुष्ट हो, हो गए थे। लोगों में यह चर्चा थी कि इस सम्मेलन के आयोजक संत कृपालु जी ने अपनी प्रसिद्धि के लिए तथा अपनी विद्वता का लोहा मनवाने के लिए इस सम्मेलन का आयोजन किया है। आयोजन का आशय, आशय कुछ भी भले रहा हो, परंतु इतना तो अवश्य है कि श्रोतागण को किसी एक सर्वोत्तम जीवन दर्शन का सरल और सुनिश्चित शब्दों में बोध बिल्कुल नहीं हुआ।
विद्वान लोगों की किस किष्ट भाषा, शास्त्रों के ब्यौरों और पंडिताई के प्रदर्शन में वो बेचारे तो वास्तविक ज्ञान प्राप्ति से वंचित ही रह गए। एक बार तो लड़ाई जैसा वातावरण भी पैदा हो गया, क्योंकि दो प्रवक्ताओं के मन में जो मनमुटाव और विरोध हुआ, उसके परिणाम स्वरूप अनेक अनुयायियों में भी ठन गई, माना लड़ाई हो गई, झगड़ा हुआ। लड़ाई की आग शीघ्र ही बुझा दी गई। हम लोगों को तो कोई पेचीदा बात कहनी नहीं थी, हमने तो सरल शब्दों में ईश्वरीय संदेश ही देना था, सो हमने तो दे दिया, अपना कर्तव्य पूरा कर लिया। जगह जगह से जो साधु संन्यासी, पारिव्राजक, आचार्य आदि आए हुए थे, उन्हें भी हम व्यक्तिगत रूप से मिली तथा उस अवसर पर अखिल भक्ति योग दार्शनिक सम्मेलन, ईश्वरीय ज्ञानोपदेश यह पुस्तिका छपाकर सभी को दे दी गई। इस सम्मेलन के अवसर पर संत कृपालु जी को 25th ऑफ अक्टूबर 1955 को एक तार भी आबू से भेजा गया था और उसमें लिखा गया था कि इस धर्म सम्मेलन में सम्मिलित वालों सभी भारतवासी विद्वानों, आचार्यों, पंडितों, सन्यासियों आदि आदि को यह संदेश दे दीजिए कि किसी को भी निराकार ज्ञान सागर सर्वशक्तिवान परमपिता परमात्मा शिव का सत्य ज्ञान नहीं है, जो कि त्रिमूर्ति परमात्मा शिव कल्प में 5000 वर्ष में केवल एक ही बार अवतरित होकर यदि आप ब्रह्मा कुमारियों को, जो कि आपके सम्मेलन में प्रतिनिधि के रूपी, रूप में सम्मिलित हुए हैं, उससे मिलेंगे और ध्यान देकर सुनेंगे तो वो आपको निराकार परमपिता परमात्मा का सत्य परिचय देगी और बताएंगी कि कैसे आदिदेव प्रजापिता ब्रह्मा ने के तन में अवतरित होते हैं और शिरोमणि श्रीमद् भगवद गीता का ज्ञान देते हैं और बाद में कैसे चतुर्भुज विष्णु के युगल साकार रूप श्री लक्ष्मी और श्री नारायण द्वारा सतयुगी देवी सृष्टि का पालन करते हैं। वह शंकर के द्वारा कलयुगी अनेक धर्मों का महाविनाश भी करते हैं। रूस के प्रधानमंत्री तथा सऊदी अरेबिया राजा को तार। एक तार रूस रशिया के प्रधानमंत्री बुलांगानीन को तथा शुएव को भी दी गई, जब तक वह भारत में राष्ट्रपति भवन में आकर ठहरे थे, और सऊदी अरेबिया के राजा को भी तार भेजी गई थी। उसमें लिखा गया था, आबू के दिलवाड़ा मंदिर को न देखना गोया विश्व की सबसे अधिक अद्भुत चीज को देखने से चूकना है।
हम आपको आमंत्रित करते हैं कि 30 करोड़ रुपए की लागत के बना से बना हुआ यह मंदिर जो कि ताजमहल से भी अच्छा है, उसे अवश्य देखिए। इसमें मनुष्य जाति के आदि पिता तथा आदि सनातन देवी देवता धर्म के संस्थापक प्रजापिता ब्रह्मा की प्रतिमा है, जो धर्म के संपूर्ण पवित्रता पर आधारित तथा और योग बल द्वारा स्थापित किया गया था। अब विश्व शांति के स्थापक त्रिमूर्ति परमपिता शिव अवतरित होकर फिर से वो कार्य कर रहे हैं, परंतु उन द्वारा मिला हुआ, उन द्वारा उत्तर मिला कि समय के अभाव होने के कारण हमारा आना मुश्किल है। मेले में, टेलीविजन में भी ब्रह्मा कुमारियों बहनों का प्रवचन तथा सारांश। परमपिता परमात्मा की प्रिय संतान, हम प्रजापिता ब्रह्मा की संतान ब्रह्मा कुमारियां आपको ज्ञान सागर परमात्मा का ज्ञान सुनाते हैं। वे ब्रह्मा मुख से कहते हैं कि मैं सर्वव्यापी नहीं हूँ, बल्कि परम धाम में रहने वाला हूँ। मेरा रूप ज्योति बिंदु है और मैं पुनः सतयुगी दैवी सृष्टि की स्थापना तथा आसुरी सृष्टि के विनाश का कार्य क्रमशः प्रजापिता ब्रह्मा तथा महादेव शंकर के द्वारा करवा रहा हूँ। श्री लक्ष्मी श्री नारायण के सुख शांति संपन्न राज्य के वही अधिकारी बनेंगे जो मुझ पतित पावन ज्ञान के सागर परमात्मा की श्रीमत का पालन करेंगे, अर्थात पवित्र और योगी बनेंगे। कल्प वृक्ष और सृष्टि चक्र के चीज चित्र को जो आप यहाँ दिखाए गए हैं, विश्व का सतयुग से लेकर कलयुग का सारा इतिहास बताता है और जो कि हमने दिव्य साक्षात्कार के आधार पर ही बनवाए हैं। सतयुग में यही भारत वैकुंठ था, जबकि लक्ष्मी नारायण का अटल अखंड निर्विघ्न राज्य था, जबकि आज यही भारत नर्क अर्थात दुखी, कंगाल और मोहताज हो गया है। उस समय में एक धर्म, एक राज्य, एक भाषा, एक मत था, जबकि अब अनेक धर्म, अनेक राज्य, अनेक भाषाएं और मत मतांतर है, जिस कारण के लड़ाई झगड़ा व कलह कलेश सर्वत्र प्राप्त है। अब परमात्मा पुनः दैवी धर्म वह सतयुग राज्य की स्थापना कर रहे हैं। अतः इसी जीवन में अतीन्द्रिय सुख शांति और भविष्य में डबल ताजधारी देवी देवता पद प्राप्त करने के लिए हम आपको हार्दिक निमंत्रण देते हैं कि हमारे किसी भी सेवा केंद्र पर पधार कर आप लाभ उठाएं। दिसंबर 1955 में दिल्ली में एक इंटरनेशनल औद्योगिक मेला हुआ था। वह दिल्ली में अपनी श्रेणी की एक पहली प्रदर्शनी थी जो कि इतनी विशाल थी और इसमें एक टेलीविजन स्टूडियो था। उसमें ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के प्रतिनिधि को भी भाषण करने तथा कल्प वृक्ष के चित्र की व्याख्या करने पर कई बार अवसर मिला था। इस प्रदर्शनी को लाखों लोगों ने देखा। बहुत लोगों को टेलीविजन पर कल्प वृक्ष का चित्र, दिव्य चित्र देखने तथा उसकी व्याख्या सुनने का सौभाग्य प्राप्त हुआ, क्योंकि उस अति विशाल प्रदर्शनी तथवा मेले में जो कि कई एकड़ भूमि में फैला था, कई स्थानों पर टेलीविजन स्क्रीन लगी हुई थी। उस मेले में हजारों की संख्या में कल्प वृक्ष के चित्र और उस भाषण की प्रतियां बांटी गईं। उस मेले में एक स्टॉल के कुछ भाग में ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय की ओर से भी दिव्य चित्रों की प्रदर्शनी सजी हुई थी। अनुभवी बहनें और ज्ञान युक्त भाई दर्शकों को मौखिक रूप से उन चित्रों की भी व्याख्या देते थे। लोगों के समूह उन्हें देखने और समझने आते थे। आध्यात्मिक प्रदर्शनी का ये पहला लघु प्रयोग था। तो आज हम यहीं विराम करते हैं। 281 पेज। ओम शांति।